Hello friends, power of trading stock के एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो कल मार्केट कहाँ मोमेंटम कर सकता है, कौन-कौन से स्टॉक्स को हम लोग ट्रेड कर सकते हैं और किस लेवल पे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं जो कल निफ्टी और बैंक निफ्टी का कैसा मोमेंटम रहेगा और कौन-कौन से स्टॉक्स को हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो आप लोग जो है वीडियो को पूरा देखा कीजिए, जिससे आप लोगों को जो है जो भी मैं पॉइंट्स बताता हूँ वो चीज़ें आप लोगों को जाननी ज़रूरी रहेगी, क्योंकि एंट्री के समय फिर आप लोग को परेशानी नहीं होगी। अगर आप लोग वीडियो स्किप करके देखेंगे या लास्ट तक नहीं देखेंगे तो अगर बीच में मैं कुछ पॉइंट बता रहा हूँ जो किस लेवल पे एंट्री करना है या कहाँ पे क्या करना है, तो वो चीज़ें क्लियर नहीं रहेगी, तो फिर आप अच्छे से एंट्री नहीं कर पाओगे या फिर आपको जो है ट्रेड करने में कन्विक्शन नहीं रहेगा। तो आप लोग जो है वीडियो को लास्ट तक देखा कीजिए और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया कीजिए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं निफ्टी कल, निफ्टी का कल क्या मोमेंटम रह सकता है। तो, तो सबसे पहले निफ्टी का 15 मिनट का चार्ट आपके सामने खुला हुआ है। अगर आप इसमें देखेंगे तो निफ्टी जो है इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर की ओर आपको मोमेंटम किया था और जो है लास्ट ये रेसिस्टेंस को ब्रेक करके ये ऊपर की साइड मोमेंटम किया था। अगर आप फ्राइडे क्लोजिंग बेसिस पे बात करेंगे तो एस जी एक्स निफ्टी जो है आपको ऑलमोस्ट 100 पॉइंट डाउन था। तो ये एक्सपेक्टेड है जो कल आपको निफ्टी जो है गैप, गैप डाउन ओपनिंग होगा, सिक्सटी टू एट्टी पॉइंट का गैप डाउन ओपनिंग हो सकता है कल मार्केट में। और ये आपको एक प्रॉफिट बुकिंग की वजह से भी हो सकता है, क्योंकि मार्केट ऑल टाइम हाई पे है तो आपको थोड़ा बहुत करेक्शन अभी देखने को मिल सकता है। तो इस वजह से जो है आपको कल निफ्टी में गैप डाउन होने का ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है। तो हम लोग देखते हैं जो किस लेवल पे हो सकता है। और अगर आप इस सपोर्ट के नीचे देखेंगे तो मार्केट जो है इस लेवल, इस लेवल पे एक अच्छा सपोर्ट आपको बनाया था और यहाँ से जो है बार-बार बाउंस किया था। तो कल हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर सपोज निफ्टी कल अगर गैप डाउन होता है और इस सपोर्ट रेंज पे खुलता है तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग वेट करेंगे इस सपोर्ट रेंज पे एक 15 मिनट का बुलिश कैंडल बनने का। अगर इस सपोर्ट को जो है मार्केट रेस्पेक्ट करता है और यहाँ पे अगर आपको एक 15 मिनट का कैंडल आपको ग्रीन बनाता है तो फिर हम लोग जो है इसको बाई कर सकते हैं। और जो है आप इस सपोर्ट जोन के नीचे वाले लाइन के नीचे जो अपना एसएल डाल सकते हैं। और या फिर अगर बीच में भी ओपन होता है तो आप वेट कीजिए एक बार इस लेवल को ब्रेक होने का। अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो ही हम लोग जो है ट्रेड करेंगे। अब अगर सपोज इस रेंज में मार्केट खुलता है तो फिर आप वेट कीजिए, क्योंकि अगर इस रेंज में मार्केट खुलता है तो मार्केट में भी वॉलेटाइल हो सकता है, आपको इस रेंज में थोड़ा ट्रेवल कर सकता है, क्योंकि इससे पहले भी इस रेंज में काफ़ी ज़्यादा ट्रेवल किया है।
अगर आ, आप उसके बाद फिर वेट कीजिए जो इस रेंज को ब्रेक करके एक कैंडल बनाता है तो ही हम लोग जो है इसमें लॉन्ग जाएँगे। अगर मार्केट बहुत ज़्यादा गैप डाउन हो जाता है और इस सपोर्ट को डायरेक्ट हिट करता है तो फिर हम लोग यहाँ पे एक 15 मिनट का कैंडल अगर बुलिश बनता है तो हम लोग यहाँ पे इमीडिएटली बाई कर सकते हैं, क्या, क्योंकि यहाँ से फिर फेयर चांस रहेगा जो मार्केट स्लो एंड स्टडी ऊपर करके आपको गैप फिल करने के लिए जाएगा। तो अगर इस सपोर्ट पे आपको गैप डाउन ओपन होके 15 मिनट का कैंडल बुलिश बनाता है तो हम लोग बाई करेंगे। अगर इस बीच में, इस रेंज के बीच में अगर आपको ओपन होता है फिर अगर ब्रेक करता है तो बाई करेंगे। और अगर बहुत ज़्यादा गैप डाउन हो गए डायरेक्ट इस रेंज पे अगर आपको खुलता है और 15 मिनट का बुलिश कैंडल बनाता है तो हम लोग जो है इस रेंज में बाई करेंगे इसको। और यहाँ पे हम लोगों का एसएल जो है बहुत छोटा रहेगा, 15750 के नीचे रहेगा। अगर आपको मार्केट को हम लोग तब तक शॉर्ट नहीं करेंगे जब तक मार्केट 15750 के लेवल के नीचे नहीं क्रॉस करता। अगर इस लेवल के नीचे एक 15 मिनट का बियरिश कैंडल मार्केट बना देता है तो फिर हम लोग निफ्टी को आपको इजीली शॉर्ट कर सकते हैं। उसके पीछे का दो रीजन होगा, एक जो है ये आपको डबल टॉप यहाँ से मार्केट बना के ऊपर की ओर निकला था और इसको आप जो है देखेंगे तो यहाँ पे मार्केट ने जो है यहाँ पे इस लेवल को रीटेस्ट भी किया था एक बार। अब अगर इस लेवल के नीचे आता है तो आपको यहाँ पे एक गैप है जिसको कि मार्केट फिल करने के लिए आ सकता है, तो आपको इजीली यहाँ पे 60 टू 70 पॉइंट का बहुत ही क्विक मूवमेंट मिल सकता है। हो सकता है मार्केट 650 को भी रिटेस्ट करने आ सकता है। अगर आ, अगर ये आ, आपको 750 के लेवल को अगर ये आपको ब्रेक करता है तो आपको जो है 650 का लेवल भी देखने को मिल सकता है। तो हम लोग जो है वेट करेंगे 750 के 15 750 के नीचे ही हम लोग मार्केट को शॉर्ट करेंगे। अगर इस रेंज में कहीं भी खुलता है तो हम लोग वेट करेंगे जो हम सपोर्ट रेंज के ऊपर निकले फिर हम लोग इसको बाय करेंगे। तो ये हो गया निफ्टी का। बैंक निफ्टी में अगर आप देखेंगे तो बैंक निफ्टी में ज़्यादा आपको नीचे की ओर एक जो है आपको इस रेंज पे कहीं पे सपोर्ट है एक, जिसको कि इससे पहले लास्ट टाइम ब्रेक करके बैंक निफ्टी ऊपर की ओर निकला था। तो अग, अगर बैंक निफ्टी गैप डाउन होता है और यहाँ पे अगर एक 15 मिनट का कैंडल बनाता है तो आपको जो है यहाँ पे हम लोग बाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे यहाँ से आपको एक टारगेट मिल सकता है, 300 टू 400 पॉइंट का आपको टारगेट मिल सकता है। तो अगर डायरेक्ट इस सपोर्ट जोन को हिट करके और यहाँ पे अगर एक 15 मिनट का बुलिश कैंडल बनाता है तो हम लोग बैंक निफ्टी को भी बाई कर सकते हैं। अगर इस रेंज के नीचे निकलता है 35,400 के नीचे अगर बैंक निफ्टी निकलता है तो फिर आपको यहाँ पे एक डाउनफॉल बैंक निफ्टी में दिख सकता है। बैंक निफ्टी वैसे भी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी आपको जो है निफ्टी के मुकाबले थोड़ा वीक था, तो यहाँ पे आपको जो है बैंक निफ्टी में एक अच्छा फॉल दिख सकता है। अगर वो 35,400 के नीचे स्लाइड करता है तो फिर आपको 35,000 का लेवल भी देखने को मिल सकता है। तो बैंक निफ्टी में ज़्यादा लेवल है नहीं, बस हम लोग इस लेवल का वेट करेंगे। अगर गैप डाउन होके इस लेवल पे अगर आपको ये खुलता है और 15 मिनट में एक बुलिश कैंडल बनाता है तो हम लोग बाई करेंगे। अगर बैंक निफ्टी ऊपर की ओर ज़्यादा गैप अप हो जाता है, अगर इस रेसिस्टेंस लेवल के ऊपर खुलता है, आपको 36,000 के लेवल के ऊपर खुलता है, या फिर अगर इस लेवल पे गैप अप खुलता है, गैप अप खुलने का चांस नहीं है बट मे बी मार्केट है, कुछ भी हो सकता है। अगर गैप अप खुलता है और इस लेवल पे आपको 36,000 के लेवल पे अगर आपको टाइम स्पेंड करके फिर 36,000 के लेवल को ब्रेकआउट करता है तो फिर यहाँ पे एक अच्छा आपको बाइंग मोमेंटम देखने को मिल सकता है, क्योंकि निगेटिव सेंटीमेंट में अगर मार्केट ऊपर खुलेगा और अगर अपने रेसिस्टेंस लेवल को ब्रेक करेगा तो फिर जो है आपको एक शॉर्ट कवरिंग भी देखने को मिल सकती है, तो मार्केट फिर एक अच्छा मोमेंटम कर सकता है। सेम निफ्टी के केस में भी अगर निफ्टी जो है आपको अपने रेसिस्टेंस लेवल के ऊपर खुलता है और यहाँ पे अगर 15 मिनट सस्टेन करता है तो फिर आपको निफ्टी में भी एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। लेकिन आपको गैप अप खुलने का चांस कम है एस जी एक्स निफ्टी को देखते हुए, बट फिर भी अगर ऐसा सिनेरियो होता है तो फिर आपको ऊपर की साइड भी काफ़ी अच्छा एक मोमेंटम देखने को मिलेगा। अब चलिए स्टॉक्स में बात करते हैं। सबसे पहला स्टॉक अगर आप देखेंगे Tata steel. Tata metal sector में ऑलरेडी आपको वीकली एनालिसिस में भी मैंने बताया, जो मेटल सेक्टर में वीकली चार्ट में आपको ब्रेकआउट है, क्लियर ब्रेकआउट है। टाटा स्टील भी अपने ऑल टाइम हाई पे है और ये continue higher high higher low बना रहा है। तो टाटा स्टील एक अच्छा आपको मेटल सेक्टर में काफ़ी अच्छे मोमेंटम के साथ आगे बढ़ रहा है। तो अगर कल ये आपको इस लेवल पे मिले या फिर आपको इस मूविंग एवरेज के सपोर्ट एरिया पे मिले, अगर जिन लोगों को भी नहीं पता है जो ये मूविंग एवरेज की स्ट्रेटजी क्या है, तो इसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है और तो आप लोग वहां पे जाके इस वीडियो को देख सकते हैं, जिससे आपको एक क्लियरली पता चलेगा जो क्या स्ट्रेटजी हम लोग कैसे इस स्ट्रेटजी पे ट्रेड करते हैं। तो ये अगर आप देखेंगे तो लास्ट के ट्रेडिंग सेशन में इस एक रेंज में टाटा स्टील ने काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेट किया था और इसके बाद आपको ब्रेकआउट दिया यहाँ पे और उस ब्रेकआउट को रिटेस्ट करने आ रहा है। तो कल अगर इस जोन से फिर ये वापस ऊपर की ओर बढ़ने लगता है तो हम लोग यहाँ पे बाई करेंगे। एक छोटे से स्टॉप लॉस के साथ एक परसेंट का स्टॉप लॉस रखिएगा या फिर टेन टेन पॉइंट का स्टॉप लॉस रखिएगा तो भी काम हो जाएगा। और जो है यहाँ से एक अच्छा आपको मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो टाटा स्टील को कल हम लोग बाई करने के लिए देखेंगे। दूसरा स्टॉक है अडानी पोर्ट। अडानी पोर्ट जो है आपको बियरिश ट्रेंड में चल रहा है और ये काफ़ी अच्छा आपको नीचे की ओर स्लो एंड स्टडी ये स्लाइड कर रहा है। अडानी पोर्ट को कल हम लोग दो जगह शॉर्ट कर सकते हैं। अगर मार्केट गैप डाउन होता है और अडानी पोर्ट जो है आपको 685 के नीचे एक फाइव मिनट का कैंडल बनाता है तो आप इस कैंडल के हाई के साथ ही इसको शॉर्ट कर दीजिएगा, क्योंकि अगर जाना होगा तो फिर यहीं से इसको नीचे जाना चाहिए, नहीं तो अगर ये रिवर्स होगा तो फिर आपको ऊपर की साइड ये 690 के लेवल को फिर से टच कर सकता है। तो इसलिए अगर आप यहाँ पे शॉर्ट करते हैं तो इस कैंडल के हाई के साथ ही आप इसको शॉर्ट कर सकते हैं। अगर इसको नीचे जाना होगा तो इस लो को ब्रेक करते ही नीचे चला जाएगा।
तो एक तो इस लेवल पे आप लोग शॉर्ट कर सकते हैं। अगर इस लेवल पे इसने मौका नहीं दिया तो अगर ये ऊपर की ओर आपको आता है फिर और फिर अगर यहाँ से ये स्लाइड डाउन करता है तो फिर हम लोग यहाँ पे इसको शॉर्ट करेंगे। और आपको वहाँ, यहाँ पे भी वन परसेंट का स्टॉप लॉस रहेगा, उससे ज़्यादा का स्टॉप लॉस नहीं रखना है। और यहाँ से जो है आपको ये काफ़ी अच्छा एक मोमेंटम दे सकता है नीचे की ओर। तो हम लोग अडानी पोर्ट को शॉर्ट के लिए देखेंगे, आईजीएल को भी हम लोग शॉर्ट के लिए देखेंगे। आईजीएल में भी काफ़ी अच्छा एक बियरिश ट्रेंड चल रहा है और ये स्टॉक ने भी अगर आप देखेंगे तो लास्ट के ट्रेडिंग सेशन में, फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में एक काफ़ी अच्छा इस जोन में कंसोलिडेट किया था। तो कल अगर इससे जोन के नीचे एक फाइव मिनट का बियरिश कैंडल बनाता है तो हम लोग इसको भी एक परसेंट के स्टॉप लॉस के साथ जो है शॉर्ट करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट स्टॉक है विप्रो। विप्रो जो है काफ़ी अच्छा अप ट्रेंड में है, ये एक मेजर रेसिस्टेंस को ब्रेक करके अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। तो फिर यहाँ पे हम लोग जो है एक अच्छा मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हम लोग 580 के ऊपर इसको बाई करेंगे और एक परसेंट के स्टॉप लॉस के साथ ही हम लोग इसको भी ट्रेड करने के लिए देखेंगे बाई साइड पे। और इसके बाद एक और स्टॉक है अंबुजा सीमेंट। अंबुजा सीमेंट मैंने पोजिशनली भी होल्ड करने के लिए दिया है बाई के लिए। और आपको जो है अगर इसमें देखेंगे तो एक काफ़ी अच्छा जो है आपको डब्लू पैटर्न बना रहा है। और अगर कल ये 385 के ऊपर निकलता है, एक 5 मिनट का कैंडल बनाता है, तो आप जो है 382.5 के स्टॉप लॉस के साथ इसको बाई कीजिएगा। इंट्राडे में ही आपको इसका टारगेट मिल, मिल जाएगा, आपको वन इस टू टू का टारगेट जो है इसमें इजीली कल अचीव हो सकता है। और लास्ट एक स्टॉक है सन टीवी। सन टीवी भी काफ़ी अच्छे अप ट्रेंड में दिख रहा है और कल अगर ये 530 लेवल, 535 के लेवल के ऊपर एक 5 मिनट का बुलिश कैंडल बनाता है तो हम लोग जो है इसको भी बाई करने के लिए देखेंगे। 532.5 के स्टॉप लॉस के साथ हम लोग इसको बाई करेंगे और जितने का स्टॉप लॉस हम लोग रखेंगे उसके डबल का टारगेट के लिए हम लोग वेट करेंगे। तो आशा करते हैं आप लोगों को जो है ये एनालिसिस पसंद आया हो। अगर एनालिसिस पसंद आया तो आप लोग जो है वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर ले। धन्यवाद दोस्तों।